हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट के साथ में। मार्केट देखिए आज हमें भले ही पॉजिटिव मोमेंटम में जरूर देखने को मिल रही है, बट लेकिन आज जिस शेयर के बारे में हम बात करने वाले हैं यानी कि Lesha Industries, उसका मार्केट के ऊपर कोई असर हमें नहीं देखने को मिल रहा है, क्योंकि मार्केट गिरे उठे उसके ऊपर कोई भी असर आप लोगों को नहीं देखने को मिल रहा है। तो एक चीज़ यहाँ पे पहले ही क्लियर कर देता हूँ मैं कि टोटली Operator Game स्टॉक के अंदर चलते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि जितने भी सपोर्ट लेवल्स थे वो सारे के सारे ब्रेक कर चुका है Lesha Industries. और एक बड़ी गिरावट तो नहीं कह सकता मैं, क्योंकि देखिए बड़े बड़े स्टॉक्स को जब एनालिसिस करते हैं तो स्टॉक जो तीस रुपये के हाई लगाने के बाद जो है छः रुपये पे तक आके जो है सपोर्ट लेते हुए हमें नजर आए हैं। तो stock market जो आपका पेशेंस टेस्ट जरूर करता है और वही चीज़ पैनी शेयर्स के अंदर मोस्टली देखने को हमें मिलती है, क्योंकि पैनी शेयर्स के अंदर जो है रिस्क बहुत ज़्यादा होता है कि प्रॉफिट भले ही देखिए प्रॉफिट जब होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो अच्छी बात है, सबको अच्छा लगता है प्रॉफिट होता है तो ऑब्वियस सी बात है, बट लेकिन नुकसान जो होता है वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर ही देता है। और वही चीज़ इस टाइम Lesha Industries के अंदर हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि अगर मैं बावन वीक हाई की बात करूं और उससे अभी तक की बात करूं तो लगभग लगभग सिक्सटी परसेंट गिरावट जो है स्टॉक में ऑलरेडी हो चुकी है। तो ये गिरावट और फर्दर कहां तक जा सकती है, एक एनालिसिस जो है आज हम बात करने वाले हैं टेक्निकल चार्ट को देख के इस वीडियो के अंदर। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, क्योंकि आप लोगों का एक सब्सक्राइब जो है मुझे और मोटिवेट करता है ताकि सही स्टॉक्स के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी इस चैनल पे मैं आपको हमेशा देता रहूं। और आप मेरे Telegram Channel से अगर जुड़ना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा। आपकी जो भी क्वेरीज हैं या अपडेट्स के लिए जो है आप मेरे Telegram Channel से भी जुड़ सकते हैं। अगर आज की बात करूँ Lesha Industries की तो देखिए 4.91% का lower circuit as previous days की तरह जो है जितना भी लग रहा है वही लगता हुआ आ रहा है। डेली 5% के आसपास का लोअर सर्किट है। बारह रुपये साठ पैसे पे स्टॉक आज पहुंच गया है, पैंसठ पैसे की गिरावट के साथ में। कल की क्लोजिंग जो है वो तेरह रुपये पच्चीस पैसे पे थी। और हमारे जो तीन सपोर्ट लेवल्स थे वो तीनों के तीनों यहाँ पे हमें Lesha Industries की तरफ से ब्रेक होते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो एक बड़ी गिरावट तो नहीं कह सकता मैं, ऑलरेडी हो ही चुकी है बड़ी गिरावट। तो तीस रुपये से भाग गिरते गिरते स्टॉक देखिए बारह साढ़े बारह रुपये तक आ चुका है। और अगर मैं बात पाँच दिन की करूँ तो अट्ठारह परसेंट की करेक्शन स्टॉक में हो चुकी है। और एक महीने की बात करूँ तो एक महीने में पचास परसेंट की करेक्शन है। बट लेकिन अगर ऊपरी स्तर से अगर मैं बात करूँ नीचे के लेवल पे अभी तक की, तो उसमें लगभग लगभग साठ परसेंट की करेक्शन स्टॉक में हो चुकी है, क्योंकि छः जून को स्टॉक में लोअर सर्किट लगा था और छः जून से आज तक तीस जून हो चुकी है, यानी कि एक महीना होने वाला स्टॉक में लोअर सर्किट कंटिन्यूसली हमें देखते हुए। बात अगर मैं एक छः महीने के रिटर्न्स की करूँ तो पूरे हंड्रेड परसेंट के रिटर्न यहाँ पे Lesha Industries की तरफ से छः महीने के अंदर हमें देखने को मिल रहे हैं। ट्रेडिंग कंपनी आप सभी को पता ही है। और अगर मैं एक साल की बात करूँ तो तीन सौ अट्ठावन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स यहाँ पे हमें Lesha Industries की तरफ से देखने को मिल रहे हैं। तो हमेशा विजन जरूर ये रखें कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करनी है। और दूसरी बात कि पैनी शेयर्स के अंदर बल्क में क्वांटिटीज कभी भी मत परचेज कीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिस्क होता है। और रिस्क जब देखिए स्टॉक नीचे आता है तो लॉस बुकिंग के अलावा दूसरा ऑप्शन कोई नहीं होता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड करके नहीं चल सकते किसी भी स्टॉक को, जबकि उनका कोई भरोसा नहीं है पैनी शेयर्स का। और लॉन्ग टर्म का तो विजन अलग बात है इन स्टॉक्स के अंदर। इसलिए इतना इन्वेस्टमेंट कीजिए कि अगर गिरावट होती भी है, स्टॉक डूबता भी है, तो आपको उससे कोई फर्क ना पड़े।
बात अगर मैं इसकी सेलिंग प्रेशर की करूँ तो आज भी 14 लाख शेयर्स का वॉल्यूम नहीं, बल्कि सेलिंग प्रेशर इतना देखने को मिल रहा है, हमें लगभग ढाई हज़ार के आसपास का वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। चौदह लाख शेयर्स के आसपास का सेलिंग प्रेशर जो है स्टॉक में कंटिन्यूसली हमें काफ़ी दिन से देखने को मिल रहा है। एक रेंज में ही जो है चौदह लाख के आसपास का ही रेंज है, उसी रेंज में जो है सेलिंग प्रेशर डेली हमें Lesha Industries के अंदर देखने को मिल रहा है। और जब तक ये सेलिंग प्रेशर बाइंग प्रेशर में कन्वर्ट नहीं होगा तब तक सर्किट ओपन नहीं होगा। और अभी जो सपोर्ट लेवल्स हैं वो दस रुपये तक भी हमारे निकल के आ रहे हैं कि स्टॉक जो है दस रुपये तक भी जाते हुए आपको देखने को मिल सकता है। चांसेस यही थे कि भाई इस वीक में आपको कहीं ना कहीं करेक्शन देखने को मिल जाए, लेकिन आज थर्सडे हो चुका है और करेक्शन का कोई भी नामो निशान अभी तक Lesha Industries के अंदर हमें नहीं देखने को मिल रहा है। पी की अगर बात करूँ तो 315 पॉइंट्स के आसपास पी है। देखिए P already stock 60% correction में है, लेकिन पी जो है वो अभी भी कम नहीं हुआ है कि बाइंग जोन में आ जाए स्टॉक। मार्केट कैप 138 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, पी जो है 5.32 का है। और सबसे बड़ी बात यह थी कि भाई T plus two T stock था और बहुत सारे लोग जो है T plus two T stock की वजह से स्टॉक में स्टक हो गए थे, क्योंकि जब कंटिन्यूसली जब, जब स्टॉक की पहली बार मैंने वीडियो बनाई थी चौबीस रुपये में था स्टॉक, उस टाइम बताया था कि गिरावट जल्दी ही हो सकती है क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग जो है कंटिन्यूसली जारी है स्टॉक में, और वही हुआ तीस रुपये के बाद जाके स्टॉक ने रिवर्सल लिया और रिवर्सल इतना बड़ा लिया कि साठ परसेंट तक की करेक्शन स्टॉक में ऑलरेडी इस टाइम हो चुकी है। अगर सेलिंग जो टेक्निकल चार्ट की बात करूं तो देखिए जब ग्रीन कैंडल्स बन रही थी, ग्रीन कैंडल्स के अंदर जो ग्रीन बार बन रही है नीचे, तो यानी कि प्रॉफिट बुकिंग कंटिन्यूसली जा रही थी, बट लेकिन जब जो रेड कैंडल्स बन रही है उनके नीचे कोई भी रेड बार आपको नहीं देखने को मिल रही है। इसका रीजन यही है कि कोई भी खरीदना नहीं चाहता गिरते हुए स्टॉक को, और जब भागता है स्टॉक तो उसको हर कोई खरीदना चाहता है। बाइंग प्रेशर इतना होता है कि स्टॉक में स्टॉक ही आपको अवेलेबल नहीं होता है। आर एस एल लेवल की बात करूँ तो ट्वेंटी पॉइंट्स के अराउंड आर एस एल level देखने को मिल रहा है। तो आर एस एल लेवल जो है ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका, बाइंग जोन से भी नीचे है, स्टॉक अंडर वैल्यूड कंडीशन में है इस टाइम। लेकिन chances according to technical chart और आर एस एल लेवल तो यही देखने को मिल रहे हैं कि जल्दी ही आपको जो है स्टॉक में अपर सर्किट आते हुए देखने को मिल सकता है। प्राइस परफॉर्मेंस की बात करूँ तो एक वीक में बाईस परसेंट, एक महीने में अड़तालीस परसेंट नेगेटिव रिजल्ट्स जो है Lesha Industries की तरफ से हमें देखने को मिल रहे हैं। बट लेकिन अगर एक तीन महीने की बात करूँ तो इकतालीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स और तीन साल में नौ सौ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स Lesha Industries की तरफ से हमें देखने को मिल रहे हैं। अगर वॉल्यूम की बात करूँ तो एक वीक और कल का और आज का बहुत ही कम वॉल्यूम है, क्योंकि लोअर सर्किट के अंदर वॉल्यूम बिल्कुल भी ट्रेड नहीं होता है, क्योंकि स्टॉक्स की जब तक अदला बदली नहीं होगी तब तक वॉल्यूम ट्रेड नहीं होगा, और वॉल्यूम ट्रेड नहीं होगा तो लोअर सर्किट कन्वर्ट होकर अपर सर्किट की तरफ आपको नहीं जाते हुए देखने को मिलेगा। बट लेकिन एक मंथ पहले का एवरेज देखें तो ग्यारह लाख का है, और जिसमें से हंड्रेड परसेंट डिलीवरी है। हंड्रेड परसेंट डिलीवरी का रीजन यही था कि stock T plus two T था, क्योंकि दो दिन के बाद आपकी डीमेट अकाउंट में डिलीवरी होती थी, और एक मंथ में जो वॉल्यूम हुआ था एवरेज जो था वो ग्यारह लाख का इसलिए था कि उस बीच में जो रफ्तार थी उसी के बीच में जो है स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग कंटिन्यूसली जारी थी, और जिसकी वजह से जो है वॉल्यूम हाई गया था उस महीने के अंदर। तो अभी पेशेंस रखें स्टॉक में, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका है। जब स्टॉक में अपर सर्किट लगे तो बेचने की गलती मत करना, क्योंकि बेचे हुए तो आपका लॉस बुक हो जाएगा, और कहीं ना कहीं जो चांसेस है, क्योंकि स्टॉक ऑलरेडी नीचे आ ही चुका है, तो कहीं ना कहीं होल्ड करके कहीं ना कहीं उसको कम किया जा सकता है आपका जो भी लॉस इस टाइम हो रहा है। तो आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।